हालो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप सभी बहुत बढ़िया होंगे मैं क्यार सेहनी के आर एजुगैसने पर आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों रेले में लोको पालेट की भरती के लिए आविदन सुरू होंगे हैं ओनलाइन तो यहाँ पर कहीं सारे सातर आविदन करेंगे तो आप सभी लोगों को मैं यहाँ पर सजेस्ट करूंगा कि दोस्तों फोर्म बरते समय कुछ चोटी चोटी चीज़े हैं आपको ध्या सब्सक्राइब करेंगे तो यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर क्रेंट पब्लिकेशन के जो है प्रेक्टी सेट आए हैं इस स्क्रीन पर आप एक क्रेंट पब्लिकेशन की बुक देख पा रहे होंगे इसमें फर्स्ट और सेकंड सीबीटी के जो है प्रियोसेर के क्यूशन पेपर है और कोई भी एक्जाम के तयारी की नहीं किसी भी एक्जाम के तयारी कर रहे हो आपको जो है प्रियोसेर का जो ह और इसमें जो है टोटल 56 set है, आप इस book को consider कर सकते हैं, और इसमें जो है आपको यह book online, offline, किसी भी नजदीकी store से आपको यह मिल जाएगी, online अगर आपको खरीदना है तो इसका link आपको discussion मिल जाएगा, और इसमें यह सारे को जो है, इतनी सारे ship है जो दे रखें, इनके सब के ग्रूप D NTPC में शातुरों किया गलती है कि तो दिखा जाता हूँ इसके रिगार्डि मैंने साथ मेने फैल एक वीडियो भी बना दिया था देखिए रहा इस वीडियो को लिंक में आपको डिस्क्रेश्ट में दे दूँगा आप जाके देख सकते हैं अब देके दोस्तों य कोजगार सुचना आरार सी एक 2019 के तयात लेवल बन के यानि ग्रूप D वाले सात्रों ने क्या-क्या गलती है की तिक जिसके कारण का केंड़ेटर इदक रद कर दिया गया था देखिए यहां पे पहला जो केंड़ेटर से रोल नंबर है नेम है फादर नेम है इसने जो है र नाम राजियस है तो आपको अवलब जो है रैनिंग में करना है राजियस ऐसे लिखना आपको ऐसे केपिटल में आरे जेएस करके नहीं लिखना है नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी इसके बाद अगले केंड़ेटर सेल्फ रिप्यूजल दिया है और यहां पर देखो देख लो केटेगरी का कितना बड़ा रोल है अगर आपने केटेगरी गलट डाल दिये तो फाइनल में जाके आपको बहुत बड़े पस्ता हो आगा उनको जो है कित्ते बेच्छे मार्स है उनका रद हो जाएगा यहां फिर आपको जनरल फाइट करना होगा लेकिन यहां प मिसमेश करने के बाद हैं हलांकि यह कोई कारण बहुत बड़ा कारण ही होता है पिछली बर्तियों में इसको रिजेक्ट कर दिया गया है इसके बाद में अगला जो कंड़ेट से रिजेक्टेड डूट इसने से लिए और रोंग इंफोर्मेशन देते हैं इस वज़े से इस कारण जो है इनकी पातरता निरस्त कर दी गई थी कहीं सब्सक्राइब बाद है जब आप एक्जाम देने जाओगे CBT का कोई सब एक्जाम हो आपको एक self-appraisal का एक column भरा जाएगा आपकी writing के अंदर अगर वो जो है आपको जुड़ों अक्सरों में लिखनी है running में अक्सरों में लिखनी है capital letter में आपको नहीं लिखनी है इस भाई ने capital letter में लिख दिया था capital letter में नहीं लिखना है rejected due to writing and signature mismatch यहाँ पर rejected writing mismatch हो गया self-appraisal capital letter तो यह चीज़े आपको ध्यान रखनी है इस totalize है पिछेतर candidates है इनकी list में आपको यहाँ पर इस वीडियो में दिखाया हूँ यह मिला नहीं था पीडियेप तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कैसे बड़ी-बड़ी mistake बाद में हो सकती है तो दोस्तों यह सारी चीजी जो है अभी मैंने बताई है आपको यह आपका इसमें instruction भी दे रखें आपका जो notification है सारे कुछ instruction भी है चलो में आपको notification दिखा जाता हूं वन बाइवन करके दोस्तों स्क्रीन पर आप एलपी का जो है वाइड़ notification देख पा रहे होंगे इसमें कुछ instruction है उनको अपनको ध्यान से पढ़ना चीए देखे यहां पर आपका जो है second point जो है लिखा है यहां से clear हो जाता है कहीं सारे दोस्तों के मन में यह सवाल है कि सर हमने जो है second year में हमने exam दे दिया है हमारा result आना बाकी है या हमारा exam अगले महीने है तो हम इसमें इसमें लिखा गया है कि आपका अगर केंड़ेट वेटिंग फॉर फाइनल रिजल्ट और प्रेस्क्राइड एजुकेशन टेकनिकल कौलिफिकेशन नोट इलिजिबल टू अपने दोस्तों एक्जाम ही नहीं यहां पर आपने एक्जाम दे दिया है और इसका रिजल्ट भी कि आए फाइनल डेट तक यह फोर्म अप्लाय हो रहें उननिस फरवरी तक अगर आपका फाइनल रिजल्ट नहीं आता है तो आप इसमें आव्यदन नहीं कर सकते आप इसके लिए इलिजिबल नहीं हो गए सापसाप लिखा हुआ है इसमें आवेदन करने के लिए आप आपको application करना है और आपको एक ही option मिलेगा only one RRB only one application per candidate यहीं एक किंड़ेट जो है एक ही RRB से form बर सकता ऐसा नहीं है कि कोई कोलकाता से भर देगा कोई भौपाल से भर देगा और अजमेर से तीनों से गल से एक ही बंदा form बर सकता नहीं बर सकता अगर आपने ऐसा किया तो आपको disqualified and कर दिया गया और कर दिया जाएगा और आपको बरती से बाहर कर दिया जाएगा तो इस चीज का ध्यान रखिएगा इसमें eligibility है जो भी eligibility आपका डिप्लोमा बीटेग या आईटेए वगर है जो भी समधिर ट्रेर्स है वो है और SST आपको OBC Community का जो है आपको विश इस नहीं है बाद में बहुत बड़ी problem create हो जाएगी अगर आपने ST डाल दिया और आप जनरल से हो तो आपको जो है ST का certificate कैसे बनवाओगे बहुत बड़ी मुश्किल हो जाएगी आप इसको serious लेना एकदम क्योंकर पहली जो CD होती है selection लेने की वो form ही होता है form application जो उपन भर प्रवरी तक आप जो है तीन चीजों में सुधार नहीं कर सकते हो वो भी यहां पर साफ साफ दिया गया है तीन चीज में जो है आपको अब एक तो email ID में और एक mobile नंबर में और एक आप जिस zone को सरेक्ट किये हो उस zone को यहां पर चेंज नहीं कर सकते है बाकि आपके नाम मे पर आप आप फोर्म में आप नहीं परें इसमें बहुत डिफिकल्ट इसका जो है डिफिकल होता है सबसे जो इसकी ग्रूप डी और ग्रूप सी में बात करूँ तो सबसे हाई-लेवल का मेडिकल स्टेंडर इसी का होता है तीन चीज में आपको बताए ती कि आपको जो है email ID और mobile number और आपका जो है और भी इसको चेंज नहीं कर सकते हैं बाकी जो आप क्रेक्शन कर सकते हैं उसके लिए 500 रुप आपको पे करना पड़ेगा वह भी सारी को चीज़ें यहां पी मेंशन है यह 500 रुप आपको यहां बरना पड़ेगा जो कि non refundable होंगे इसके आगे अग तो देखिए signature of candidates all the documents should be uniform and identical signature must be in running handwriting not in block capital और disjoint trade letter देखिए यह बहुत बड़ी बात है इसका प्रिशेस तोर से ध्यान रखें इसी बेसे कहीं सारे साथर जो पिछली कुरूप डी की भरती में भार हो गये थे final section होने के बाद भी तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए signature और आ जो class होती है उसमें कहीं सारे सात्र मजह मजह में 500 ऐसे जनरली क्या होता है OBC जनरल वालों की 500 रूपीस लग रही है EBC SC STM में लग वालों की 500 रूपर लग रही है तो EBC वाले क्या करते हैं चात्र क्या सोचता है कि मैं बच्छत हो जाएगी तो यह बहुत भारी पढ़ने लास्ट में जाके क्योंकि मालों आप EBC होई नहीं बाद में आप EBC का सर्टिपेट कहां से लाओगे अभी एभी एभी सी का सर्टिपेट मांगा जाएगा आपसे और अभी नहीं मांगा जाएगा तब बहुत बड़ी प्रोब्लम आएगी पिछले NTPC और Group D में कहीं सारे स हुआ है उनके EBC के सर्टिपेट बनी नहीं पारे तो बहुत प्रेशान हो गए तो एभी सी वाला जो है लपड़ा छोड़े आप यहां 5 रुपर देखे अपने जो भी केटेगरे उसे फोर्म आविदन कीजिए इभी सी में इतना है बस कि आप जो है यहां पर इतना वह फो आपको 500 रुपर लगते हैं वह आपको 500 रुपर लग जाएंगे तो 200 रुपर के चक्र में इवीची के चक्र में ना पड़े और इमेल आइडी और जो भी आपका मोबाइल नमबर आप दे रहे हो वह चालू रहना चाहिए क्योंकर आगे के जो सारे कनोडिशन होगी आपके सारा कुछ चीज़ें आपको मेल ही किया जाएगा या मोबाइल नमबर पर आपको कॉंटेक्ट किया जाएगा जब आपका सेलेक्शन हो जाएगा तो अपनी मेल आइडी और मोबाइल नमबर को हमेंसे चालू रखे ऐसा ही नमबर जो हमेंसे आप चालू रखते हो इमेल यह सारी कुछ जान करें दोस्तों आप लोगों को पता हुनुची आप नए हो हम जो है में खुद्रेली में 6-7 साल से नोक्री कर रहा हूं तो मुझे काफी इन चीजों का अनुख है तो मैं चाहता हूं कि आपसे यहां पर कोई गल्ती ना हो ताकि बाद में इतनी मेनद करने क सेलेक्शन लोग और इन चीजों के विजए से छोटी-छोटी चीजों से आपको भाहर करते हैं तो इन चीजों को विश्चेश तोर से ध्हान रखना आई होप आपको जान करें एच्छे लिए कि वीडियो आपको अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों के साथ से जरूर करना थेंक्यू